पर अत्यारों को लेकर कड़ी कानून बनाए गए हैं, हाल ही में महिला दिवस पर कई घोश्टाइं भी की गई, लेकिन असल में ऐसा नहीं है टोंक के मालपुरा में मानवता को शर्मसार करने वाला ऐसा एक विजियो सामने आया है जिसमें नाता प्रता और प्रेम प्रसंग से जुड़े मामले को लेकर बागया समाज के लोगों ने उन्हीं के समाज की मा और बेटी पर अत्ताचा किया पीडितास के परिजनों का रोप है कि यूग पहले तो जहांसे उसके साथ शुकर्म किया और फिर प्रसंग वालों से पिटवाया और बेटी घटना वीडियो मारपीट करने में शामिल यूग को और उसके परिजनों ने बनाया और उसे कासी हद तक वाइरल भी किया गया हैरान करने वाली बात तो ये है कि मा और बेटी को सरयाम निर्वस्तर करने और उनकी असमत को तार तार के भी खुम हिलाए ही बच्चे भी इस खौफनाक मंदर देख रो और चिला रहे हैं लेकिन हैवानियत का चोला ओड़े इंस जिसमें बेड़िता ने ये आरूप लगाए था कि बेड़िता लेंबग सत्रा साल उसके उमर है और उसने ये आरूप लगाए था कि उसको जो आरूपी है वहां से ठीकी गया और उसकानों से बनादर किया है और फिर उसके जो आरूपी था उसके सरस्वाल पक्स के लोगों ने उस पीड़िता के साथ मार्वेट की उसके साथ ज्यार्थी किये मुकंदमा दर्ज होने के बाद लामवारी सिंग ठाड़े को जांस दीगी वहां से जो संगीन धराय थी उसके आदबदमा दर्ज होने के पर जो आरूपी जो है जो अनुसंदान के लिए पत्राव लेकुझे पराफ्त हुई है इसमें अब तक जो अनुसंदान किया गए उसके इसाब से और फिर निंग का जो मजबून है कि पेडिता को पहले भी तीन चार बार यारूपी जो है इस सार्वे के साथ मिये गई है उसको लेकिन कि कोई आपस में सामाजिक इस तर पर सम्झोता हुआ है और जब यह अभी जो आप जिस गटना को लेकर प्रक्रण दर्श कराए गया तो कि आरूपी शादी सुदा था और वो पीडिता को के साथ रहना चारा था उसको ले जाना चारा था इसलिए उसके जो सस कोई डिजिटल साक्षिय भी हो सकते हैं तो पीडिता के जो परिवार्जन है उन से मैंने बात कियो तो कल शाम को इस माभू प्रक्रण के समझ में कुछ डिजिटल साक्षिय मुझे राप्दू है जिने हमने अन रिडिकॉर्ट एडिया है और सिक्रेजी चुन पर्मानित कर किया रूप की कर दो परिवार्जन है